सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं पीपल के वृक्ष से जुड़े कुछ चमत्कारिक लाभ। तो धर्म शास्त्रों में पीपल के वृक्ष को बहुत ही महत्व दिया है। पद्म पुराण के अनुसार पीपल का वृक्ष भगवान विष्णु जी का ही स्वरूप है, इसीलिए इसे धार्मिक क्षेत्र में श्रेष्ठ व देव वृक्ष की पदवी मिली है और इसका विधि विधान से पूजन आरंभ हुआ है। तो हिंदू धर्म में अनेक सुअवसरों पर पीपल वृक्ष की पूजा करने का विधान है। तो मान्यता ऐसी है कि सोमवती अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष में साक्षात विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आगमन होता है। पुराणों में पीपल का बहुत ही महत्व बताया है। स्कंद पुराण में एक श्लोक के अनुसार इस प्रकार से बताया है, मूल विष्णु स्थितो नित्यम स्कंदे केशव एव च नारायणस्तु शाखासु पत्रेषु भगवान हरिः फलेच्युतो न संदेह सर्वदेवः समन्वितः स एव विष्णुर्द्रुम एव मूर्तो महात्मनि सेवती पुण्यमूलः यस्याश्रयः पापसहस्रहन्ता भवेन्नृणाम कामदुधो गुणाढ्यः। इस श्लोक का अर्थ इस प्रकार से है कि पीपल की जड़ में विष्णु जी होते हैं, तने में केशव, शाखाओं में नारायण, पत्तों में भगवान हरि और फलों में सब देवताओं से युक्त अच्युत भगवान सदा ही निवास करते हैं। यह वृक्ष मूर्तिमान श्री विष्णु जी का ही स्वरूप होता है। महात्मा पुरुष इस वृक्ष के पुण्यमय मूल की सेवा किया करते हैं। इसका गुणों से युक्त कामदायक आश्रय मनुष्यों के हजारों पापों का नाश करने वाला है। तो पद्म पुराण के अनुसार पीपल को प्रणाम करने और उसकी परिक्रमा करने से दीर्घ आयु होती है। जो व्यक्ति इस वृक्ष को जल अर्पण करता है वह सभी पापों से छुटकारा पा करके स्वर्ग लोक को चला जाता है। पीपल के वृक्ष में पितरों का वास भी बताया है, इसमें सभी तीर्थों का निवास भी होता है। इसीलिए मुंडन संस्कार आदि शुभ मांगलिक कार्य, धार्मिक कथाएं आदि करने का पीपल के वृक्ष के नीचे करने का विशेष प्रचलन है। तो पीपल के वृक्ष की पूजा आराधना शनि की ढैया साढ़े साती से मुक्ति प्रदान करता है। शनि की साढ़े साती या ढैया के कुप्रभाव से बचने के लिए हर शनिवार पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ा करके सात परिक्रमा करना चाहिए। शाम के समय पेड़ के नीचे दीपक जलाना भी बड़ा ही शुभ होता है। आधुनिक वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने इसे एक अनूठा वृक्ष भी बताया है, जो कि दिन दिन और रात यानी 24 घंटे ऑक्सीजन ही छोड़ता है, जो मनुष्य जीवन के लिए काफ़ी जरूरी होती है।
शायद इसीलिए इस वृक्ष को देव वृक्ष का दर्जा भी प्राप्त हुआ है। तो यह विश्वास है कि पीपल की निरंतर पूजा अर्चना और परिक्रमा करने, करते हुए जल चढ़ाते रहने से संतान की प्राप्ति होती है, पुत्र प्राप्ति के योग प्रबल होते हैं, पुण्य मिलता है और अदृश्य आत्माएं तृप्त होकर के हमारी सहायक भी बन जाती है। यदि किसी की कोई कामना है तो उसकी पूर्ति के लिए पीपल के तने के चारों ओर कच्चा सूत लपेटने की परंपरा होती है। इससे मनोकामना शीघ्र पूरी होती है। पीपल की जड़ में शनिवार के दिन जल चढ़ाने व दीपक जलाने से अनेक प्रकारों के कष्टों का निवारण हो जाता है। जब किसी की शनि की साढ़े साती चलती है तो पीपल के वृक्ष का पूजन तथा परिक्रमा करना चाहिए, क्योंकि भगवान कृष्ण के अनुसार शनि की छाया इस पर रहती है। इसकी छाया जो है यज्ञ, हवन, पूजा पाठ, पुराण, कथा आदि के लिए बहुत ही श्रेष्ठ मानी जाती है। और प्रत्येक शनिवार को पीपल के वृक्ष पर जल, कच्चा दूध चढ़ा करके सात परिक्रमा करके सूर्य भगवान, शंकर जी, पीपल इन तीनों की विधि पूर्वक पूजन अर्चन करें तथा जल इनको अर्पण करें और वह जल नेत्रों में लगाएं और पितृ देवाय नमः इस मंत्र का चार बार उच्चारण करें तो राहु, केतु, शनि, पितृ दोष आदि का निवारण हो जाता है। पीपल के पत्तों से शुभ कामों में बंदरवार बनाई जाती है। धार्मिक श्रद्धालु लोग इसे मंदिर परिसर में परिसर में अवश्य ही लगाते हैं। किसी भी देव स्थान पर पीपल के पत्तों को लगाने से बहुत ही शुभ फलों की प्राप्ति होती है। यज्ञ यागादि पुण्य कर्मों में पीपल के पत्तों को प्रयोग, प्रयोग, प्रयोग करने से अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है। सूर्योदय से पहले पीपल पर दरिद्रता का अधिकार होता है और सूर्योदय के बाद माता लक्ष्मी जी का अधिकार हो जाता है। इसलिए सूर्योदय से पहले पीपल की पूजा करने का निषेध बताया है। सूर्योदय से पहले हमको पीपल के वृक्ष की पूजा नहीं करना चाहिए। पीपल के पेड़ को काटना अथवा नष्ट करना ब्रह्म हत्या के समान पाप बताया है। रात्रि में इस वृक्ष के नीचे सोना अशुभ होता है। इसके निकट रहने से प्राण शक्ति में बढ़ोतरी होती है। इसकी छाया गर्मियों में ठंडी तो सर्दियों में गर्म रहती है। इस वृक्ष के पत्ते, फल आदि सभी में औषधीय गुण रहने से यह वृक्ष जो है रोगनाशक भी होता है। तो इन सभी कारणों से पीपल के वृक्ष का पूजन अर्चन बताया है। तो पीपल वृक्ष की पूजा आराधना से देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा हमारे ऊपर बनी रहती है। पीपल के वृक्ष के कई ज्योतिषीय गुण बोध बताए हैं। पीपल को बृहस्पति ग्रह से जोड़ा जाता है। ऐसा माना जाता है कि पीपल का बृहस्पति जी से सीधा ही संबंध होता है। बृहस्पति को सभी ग्रहों में सबसे अधिक लाभ देने वाला ग्रह बताया है। बृहस्पति जो ग्रह है धन का कारक ग्रह होता है। बृहस्पति जब भी किसी की कुंडली में प्रवेश करते हैं उस व्यक्ति को पीपल की जड़ में जल अवश्य चढ़ाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि पीपल में जल चढ़ाने से कुंडली में मौजूद कमजोर बृहस्पति मजबूत हो जाता है और मजबूत बृहस्पति व्यक्ति को समृद्धिशाली बनाते हैं, धन प्राप्ति के योग प्रबल बनाते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पीपल का पेड़ यथासंभव इसके स्थान से हटाया या काटा जाना नहीं चाहिए। पीपल की पूजा से कार्यों और विचारों में हमारे स्थिरता आती है, मन का भटकना रुक जाता है। पीपल की पूजा से व्यक्ति की तार्किक क्षमता में वृद्धि होती है। पीपल की पूजा से शादी विवाह में आ रही बाधाएं बाधाओं का निवारण हो जाता है और शीघ्र विवाह संपन्न हो जाता है। पीपल का आशीर्वाद संतान जन्म को सरल संभव बना करके वंश में वृद्धि सहायक होता है। पीपल की पूजा से व्यक्ति में दान धर्म की प्रवृत्ति बढ़ती है। पीपल वृक्ष की पूजा करने से धन आगमन के प्रबल योग हो जाते हैं और धन प्रवृत्ति के कई मार्ग खुल जाते हैं, यानी आर्थिक स्थिति इससे व्यक्ति की मजबूत हो जाती है। जिस व्यक्ति के ऊपर कर्ज अधिक हो उसको भी पीपल वृक्ष की निरंतर यथासंभव यथाशक्ति पूजन करते रहना चाहिए, जिससे कि आर्थिक स्थिति उसकी मजबूत हो। तो जो भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक पीपल के वृक्ष की निरंतर पूजा आराधना करता है उसे उत्तम पुण्य पुण्य फलों की प्राप्ति होती है, बुद्धिमत्ता बढ़ती है और उसको दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है, स्वर्ग लोक में विशेष स्थान मिलता है। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और आप हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।